नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोग का SpoCombat पे। इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं Indian National Football Team के बारे में, और जिन लोगों को वेट था यार कि कब Indian National Football Team Blue Tiger से रिलेटेड अपडेट्स आएंगे, उनके लिए एक स्पेशल वीडियो है। जी हाँ दोस्तों, Indian National Football Team के अपकमिंग फिक्सचर्स आ चुके हैं और बहुत ही दो दमदार टीमों के खिलाफ in comparison to India, India के मैचेस शेड्यूल किए गए हैं और उन्हीं दो मैचेस के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। तो चलिए आते हैं अपने वीडियो पे और बात करते हैं इंडिया के अपकमिंग फिक्सचर्स के बारे में। दोस्तों मैं आपको क्लियर कर दूं कि इंडिया के जो अपकमिंग मैचेस हैं वो होने वाले हैं मार्च 2022 में। और एक चीज़ और मैं क्लियर कर देना चाहता हूं आप लोग सभी को कि जो third round AFC Asian Cup qualifications हैं 2023 Asian Cup के लिए, वो खेले जाएंगे 8 से 14 जून के बीच में। तो यहाँ पे एक गैप होगा मार्च से जून के बीच में, तो वहाँ पे भी आपको Indian National Football Team कुछ फ्रेंडलीज या इंटरकॉन्टिनेंटल कप के यहाँ पे संभावना दिख रही है मेरे को, जहाँ पे इंडिया कुछ और फ्रेंडलीज भी खेल सकती है। लेकिन फ़िलहाल अभी ये दो फ्रेंडलीज के बारे में जानकारी निकल के आई है, जो कि दो काफ़ी ही बेटर टीम्स के साथ है। तो हम डिस्क्लोज करते हैं यार दो टीमों को। सबसे पहली जो टीम है वो है हमारी एएफसी की ही काउंटर पार्ट Bahrain, जिन्होंने हमें यहाँ पे AFC Asian Cup 2019 में बाहर का रास्ता दिखाया था। एक बहुत ही हार्ट ब्रेकिंग हार थी इंडिया की, लास्ट मिनट में प्रणय हल्दर का टैकल किसे याद नहीं है, और वो जो पेनल्टी थी जो गुरप्रीत सिंह संधू सेव नहीं कर पाए, और इंडिया अपने सबसे अच्छे प्रदर्शन के बावजूद 2019 AFC Asian Cup से बाहर हो गई थी। तो Bahrain एक ऐसी टीम है जिससे हम बदला लेना चाहेंगे। अभी अगर हम बात करें उनकी लेटेस्ट फीफा रैंकिंग की, तो वो नाइन्टी फर्स्ट पोजीशन पे हैं। और मैं आपको क्लियर कर दूं कि जो दूसरी टीम है उससे बेटर उनका FIFA ranking, at least FIFA ranking तो उनसे बेटर है। ये एक ऐसी टीम है दोस्तों जो बहुत ही अजाइल प्ले के लिए जानी जाती है। किसी भी टीम की अगर हम बात करें जो कि गल्फ रीजन में खेलती है, वो अपने अजाइल फुटबॉल के कारण ही जान जाती है। टेक्निकली ये बेटर होते हैं इंडिया से, लेकिन एक अच्छी टीम होगी इंडिया के लिए खेलने के लिए। और हम चाहते हैं कि हम ऐसी टीम्स के खिलाफ खेलें जिससे हमारा भी लेवल अप हो। और Bahrain उन कुछ ऐसी टीमों में से है एशिया में जिससे हम खेल सकते हैं और शायद चांसेस भी बनते हैं कि हम उनसे जीत भी सकते हैं या एक अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं। दोस्तों अगर हम अपने दूसरे मैच के बारे में बात करें तो वो है एक यूएफा की टीम के खिलाफ। जी हाँ दोस्तों, ये मैच होगा एक यूरोपियन टीम के खिलाफ जो कि है Belarus. Belarus एक ऐसी टीम जो कि अगर हम बात करें तो अपने बेस्ट फीफा रैंकिंग की तो थर्टी फोर्थ फीफा रैंकिंग पर रह चुकी है 2011 के टाइम में, और एक मजबूत टीम मानी जाती है। थोड़े दिन पहले ही उन्होंने बेल्जियम से बस 1-0 खेला है, जो आपको उनका लेवल दिखाता है। भले उनकी जो फीफा रैंकिंग है वो नाइन्टी फोर्थ है अभी फ़िलहाल, लेकिन अगर हम बात करें उनकी स्ट्रेंथ की और इन कंपैरिजन टू इंडिया या Bahrain, इन तीनों में से सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट टीम मेरे हिसाब से Belarus है और बहुत ही क्वालिटी टीम के खिलाफ खेलती है। तो अगर हम उम्मीद करें कि उन टीमों के खिलाफ यार जीत के या अगर हार के भी अगर उनका फीफा रैंकिंग देखें तो ठीक ठाक है और ज़्यादा मैटर नहीं करता यहाँ पे फीफा रैंकिंग जिस क्वालिटी की टीम Belarus मानी जाती है और एक सबसे टफ अपोनेंट होंगे। फ़िलहाल के जो कुछ मैचेस इंडिया ने खेले हैं उसके हिसाब से मैं तो कहूँगा कि कतर जैसी टीम से भी थोड़ी सी हार्ड टीम मुझे Belarus लगती है, क्योंकि कतर बस एशिया में मेनली खेलती है। फ़िलहाल यहाँ पे 2022 फीफा वर्ल्ड कप के लिए वो सारी टीमों से खेल रही है, लेकिन Belarus एक ऐसी टीम है जो कि लगातार यूएफा में खेलती है, यूएफा qualifiers में खेलती है, यूरोपियन टीम्स के खिलाफ खेलती है, क्वालिटी टीम्स बेल्जियम, चेक रिपब्लिक और बाकी पोर्तुगल जैसी टीमों के खिलाफ खेलते रहती है। तो एक बेटर टीम मेरे हिसाब से है Belarus और मैं उम्मीद करता हूँ यार कि एक tough fight Indian national football team Belarus की टीम को भी देगी। अगर हम बात करें दोस्तों इन मैचेस के टाइमिंग्स और डेट्स के बारे में, तो दोस्तों टाइमिंग्स तो अभी नहीं निकल के आया है। मैं आपको वेन्यू बता सकता हूँ कि ये जो मैचेस है वो Bahrain में ही होंगे और जो अगर मैं आपको डेट्स बताऊं तो 23 मार्च को जो इंडिया है वो खेलेगी Bahrain से और उसी स्टेडियम में उसी वेन्यू पे 26 मार्च को इंडिया खेलेगी Belarus के खिलाफ। तो एक बहुत ही अच्छा फिक्सचर यहाँ पे मेरे तरफ मेरे हिसाब से शेड्यूल किया गया है Indian National Football Team के लिए और मैं उम्मीद करता हूँ कि आने वाले जो और फीफा विंडोज़ होंगे, फीफा फ्रेंडली विंडोज़ होंगे, वहाँ पे भी Indian National Football Team को कुछ ऐसे ही क्वालिटी अपोनेंट्स के खिलाफ फ्रेंडली मैचेस खेलने का मौका मिले AFC Asian Cup 2023 third round qualification से पहले, और साथ में इंटरकॉन्टिनेंटल कप जैसे कुछ टूर्नामेंट्स इंडिया में अरेंज कराए जाए अगर कोविड का सिचुएशन लाइक अगर मार्च अप्रैल तक कुछ बेटर या मई तक बेटर होता है तो। आ, दोस्तों मैं आप लोग सभी लोग से गुजारिश करना चाहूँगा कि शायद यहाँ पे हम थर्ड वेव की तरफ अप्रोच करते हैं, कर रहे हैं, और मैं आप लोग सभी लोग से गुजारिश करूँगा यार कि प्लीज़ सेफ रहो और बिल्कुल भी ढिलाई नहीं बरतो, सेफ रहो और सपोर्ट करते रहो Indian National Football Team को। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में बहुत ही जल्द।